असलाम वालेकूम मैं हूँ शार रसूल आप देख रहे हैं टेक्नोलोजी इन दोस्ता अभी पिछले दूने मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि एपल कोई ड्यूल सिम वाले आइफोन को लांच करने का प्लाइन कर रहा है और अब जब के एपल को सुनके हम में से कई लोग परेशान हो गए कि यह क्या नएजीं चीज़ है दरबसल होता यह कि अब तक जो हम सिम यूज करते आए हैं अब तक मार्किट में वही इसी तरह काम करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास जो sim jack मिलता है वो dual sim support करता है जिसमें हम अपने दोनों sim को एक साथ insert कर सकते हैं लेकिन यहाँ iPhone में technology काफी different है यहाँ पर e-sim जो दी गई है, e-sim दरहासल एक ऐसी technology है जिसमें जिस वक्त phone manufacture हो रहा होता है उस वक्त phone के board के साथ sim को place कर दिया जाता है और user जब भी कभी अपने उस sim को activate करना चाहे तो वो telecommunication company को call करेगा वहाँ से अपने connection है उसको अपने phone के IMEI के through connect करवाएगा तो user का connection होगा वो activate हो जाएगा और वो अपने connection को इस्तेमाल कर पाएगा इस तरह की यह एक technology यहाँ पर निकल के आई है e-sim के नाम से अब यहाँ पर problem यह हो गई है मसला यह हो गया है कि पूरी दुनिया में बहुत ही कम मुमालिक हैं जहाँ पर telecommunication company यह e-sim की facility दे रही है यानि मैंने जो study किया तो पूरी दुनिया में टोटल दस ऐसे मुमालिक हैं जो e-sim की facility दे रहे हैं मैं आपको बताता हूँ कि कौन से वो 10 मुमालिक हैं मैंने एक list मना ली है वो list मैं यहाँ पर चाहूँगा कि मैं आप लोगों से share करूँ एक हमारे पास यहाँ पर आस्ट्रिया है जहाँ पर T-Mobile अपने सारफीन को e-sim की facility दे रही है कैनेडा में Bell जो company है टेली कम्यूनिकेशन company है वो अपने सारफीन को e-sim की facility दे रही है क्रोशिया है, Czech Republic है, Germany है हंगरी है यहाँ पर इंडिया है, इंडिया में हमारे पास AirTel और Reliance Geo यह दोनों company अपने सारफीन को e-sim की facility दे रही है इसी तरह हमारे पास Spain है Spain में Vodafone दे रही है अपने सारफीन को e-sim की facility बरत्यानिया है और America है America में हमारे पास T-Mobile, AT&T और Verizon जो company है आपने सारफीन को e-sim की facility दे रही है अब यही मसला है कि पूरी दुनिया में सरिफ 10 यह में मौलग हैं जो अपने सारफीन को e-sim की facility दे रही है और पाकिस्तान में कोई भी ऐसी टेली communication company नहीं है जो अपने सारफीन को फिल हाल e-sim की facility दे रही हो यकिनां बहुत जल्द ये फैसिलिटी पाकिस्तान में भी आ जाएगी लेकिन फिलहाल पाकिस्तान में ऐसी कोई भी कमपनी नहीं है जो अपने सारफीन को E-SIM के फैसिलिटी दे रही हो दोस्तों ये थी एक चोटी सी इनफॉर्मेशन E-SIM के हवाले से कि E-SIM है क्या और आईफोन के जो डियूल सिम कार्ड की टेकनलोजी है वो किस तरह काम करती है तो यहां पर हम एक अपनी फिजिकल सिम लगा सकते हैं जो अब है हमारे पास और दूसरी जो सिम है वो E-SIM है तो पाकिस्तान में अगर हम यह जो नई सीरीज है आईफोन की यह हम अगर इस्तिमाल करते हैं तो इन में हम अपनी जो फिजिकल सिम है वो तो इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन E-SIM फिलहाल इस फोन में जो डियूल सिम फैसिलिटी दी गई है उससे हम facilitate नहीं हो सकते हैं फिलार हम इसको single sim के तोर पर ही इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों यह थी information e-sim के हवाले से और iPhone के जो dual sim technology है उसके हवाले से उम्मीद वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक जरूर कर लीजेगा चैनल को जरूर सबस्क्राइब करने अगर अब तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया यहां पर मैं इस तरह की informative वीडियो अपलोड करता रहता हूँ अपना बहुत खियाल लगी वीडियो में आपसे मुलापात होगी अलाहाफिस